हेलो एवरीवन, मैं हूँ किरण। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मेरे किचन में बनने जा रही है Bread की बेहद लजीज और सुपर tasty mithai, bread malai toast. इसे देखते ही आप बनाना चाहेंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है। ये sweet recipe आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कढ़ाई में एक लगभग एक लीटर दूध ले लिया है। इसकी हमें गाढ़ी मलाईदार rabadi तैयार करनी है। दूध को बराबर चलाना है और किनारों से स्क्रैच करते रहना है। दूध लगभग जब दो तिहाई रह जाएगा तब मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। इसमें मैंने लगभग चार चम्मच चीनी ऐड किया है। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें गरी का बुरादा और क्रश्ड काजू ऐड करूँगी। अब मैं इसे दूध में अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और दूध को और गाढ़ा होने तक पकाऊँगी। लीजिए, गाढ़ी मलाईदार rabadi तैयार है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडी होने के बाद ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। कुछ वाइट Bread के स्लाइसेस ले लिए हैं। इस recipe के लिए वाइट Bread ही चाहिए, ब्राउन Bread हमें नहीं लेना है। Bread बिल्कुल ताज़े होने चाहिए और हम इनको किनारों को काट लेंगे। आप इसे कैंची से भी काट सकते हैं। किनारों को हम फेंकेंगे नहीं। इसका Bread क्रम्स बना के दूसरी recipe जैसे टिक्की, कटलेट वगैरह में इस्तेमाल किया जा सकता है। Bread को हम चार पीस में डिवाइड कर लेंगे। इस recipe के लिए बड़ा वाला ही Bread लेना है, लेकिन अगर आपके पास छोटे वाले Bread हैं तो उसके आप दो पीस कर सकते हैं। अब हम चाशनी बना लेते हैं। उसके लिए मैंने एक कप चीनी और आधा कप पानी ले लिया है। अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पकाना है। चीनी घुलने तक लगातार चलाना है, नहीं तो चीनी तले में बैठ जाएगी। हमें इस चाशनी में कोई तार नहीं चाहिए, बस एक चिपचिपी सी चाशनी हमें तैयार करनी है। जैसे हम गुलाब जामुन और जलेबी के लिए चाशनी बनाते हैं, वैसी ही चाशनी हमें चाहिए। इस चाशनी में कोई तार नहीं चाहिए। अब हम चाशनी को चेक कर लेते हैं। देखिए, ऐसी ही चिपचिपी सी चाशनी हमें चाहिए, कोई तार नहीं बन रहा है। चाशनी तैयार है। अब हम मीडियम हॉट ऑयल में Bread के टुकड़ों को तल लेंगे सुनहरा होने तक। इन्हें दोनों दोनों तरफ से पलट के सुनहरा होने तक तल लेते हैं।
इसको बराबर पलटते रहना है। अब इन्हें हम किसी जाली पे निकाल लेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो नीचे चला जाए। अब हम ब्रेड टोस्ट को गुनगुनी चाशनी में डिप करेंगे। चाशनी ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए और इन्हें बस एक से दो मिनट तक ही चाशनी में रखना है, नहीं तो ये मुलायम पड़ जाएंगे। हमें इनका क्रंच ख़त्म नहीं करना है। क्रंची रहेंगे तभी मिठाई tasty लगेगी। अब हम इन्हें किसी प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम Bread के एक पीस पर rabadi स्प्रेड करके उसे दूसरे पीस से कवर कर देंगे, बिल्कुल sandwich की तरह। आप इसे bread rabadi sandwich भी बोल सकते हैं। ऐसे ही हम सारे पीस तैयार कर लेते हैं। मेरे घर में तो अक्सर इसी mithai की डिमांड होती है। आप इस mithai को ट्राई करने के बाद बाज़ार से mithai लाना भूल जाएंगे। सच में इसके टेस्ट का कोई मैच नहीं है। देखिए, लग रही है ना कितनी lajawaab, बाहर से क्रंची और अंदर से जूसी। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर मेरी recipe आपको पसंद आए तो like, कमेंट और मेरे channel को subscribe ज़रूर कीजिएगा। बगल में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। Bye bye, take care.